बिस्मिल्लाइ रख्माली रहीं, असलम अलेकुम वीवर्स कैसे आप आज हम आपको हमेट बिरियानी मसाला बनाना से कहेंगे, तो चले इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, बिरियानी मसाला बनाने के लिए आप स्पाइसिस को नोट डाउन कर लिए, चार टेबल स्पून पिसी मिर्च, चार टेबल स्पून पिसा धनिया, एक टीस्पून हल्दी, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, दो तेस पार्क, एक टीस्पून जीरा, तेक टी स्पून पीसा गरभ मसाला यह हूमीट गरभ मसालय इससे रेसिपी में आपने चैनल पर जल्दन अप्लोड कर दोगा एक टेबल स्पून साबुत गर्व मसाला अगर आपके पास आपुत गर्व मसाला जीरा शामिल हो तो आप जीरा निजासे नहीं लिजेगा एक टेबल स्पून जिसमें लोंगे काली मिर्चे बड़ी लाइची दार्ची नी शामिल है एक टेबल स्पून नमक छह से आट अधत आलोब उखाड़ा एक टेबल स्पून पिसी सौफ आट अधत सब्स इलाइची दो बादियान के फूल हाफ टी स्पूल जाइफल जाबत्री पिसी भी तो चले हम इसे मिक्स करते मसाले को एक बॉल लेंगे खाली साफ होना चाहिए गीला ना हो पिसी मिर्चे शामिल कर देंगे इसमें पिसा धनिया शामिल कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्च शामिल कर देंगे फ़ल्द कर देनिया कर में गर्मसाला शामिल कर देंगे और टेशपा शामिल कर देंगेoooo ऐग अग लंक चाम कर देंगे लाशा मिलकर देंगे को प you का मतर्म मसाली चामिल परगों ऐसल कर दून का पैसरी पैस पॉरदर को सांग दिये कि बादयन के फूब और सबसलाई ची है शामिल कर देंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेस पात के पत्ते आप चाय तो तुकड़े करकर डाल दीजिए कि है अच्छ जी मिक्स कर ले मसाले को कि लिजिए हमारा होमेट जबरियानी मसाले बन करके तयार है है तेस बात के मैं फ्रोट फुकड़ and two instant और ये मसाला और एक किलो बिर्यानी के लिए जब एक किलो कि बनाएंगे तो यह साहरा मसाला एक किलो बिरियानी के लिए यूज होगा अगर आप हाफ आदा किलो बना रहे हैं तो इसमें से आदा मसाले ले लिजेगा अगर आप इसी तरह से कॉंटिटी को बढ़ा सकते हैं यानि दो किलो बिरियानी बना रहे हैं तो इन मसालों को डबल कर लिजेगा जिस तरह से आपको बनाना है, आफ कोन्टिटी डबल करते जाएंगे, तो देख सकते हैं, ये बिना प्रसवेटिव और मसालों से नईयार करता है, घर के मसालों से, बतार के मसालों मेर प्रसवेटिव चामिल होता है, कैमिकल चामिल होते हैं, लेकन केमिकल से시ाला हों को income free है, ये जबरद सकता है खुश कर लीजिएगा साथ सता जार उसमें भढ़कर रख लीजिए और अडाम से जब भी विरियानी बनाए इसे यूज करें तो आप इस मसाले की रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजिएगा वीडियो को ऐसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा वीडियो